हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे सामान ग्यान के बारे में इसमें हम लोग इतिहास टॉपिक पर चलाचे कर रहें अभी इतिहास टॉपिक में हम लोग ने लाज्ट लेक्चर में बात की थी जो भारत में धार्मिक सामाजी का अंदूलन हुए उनके बारे में उससे पहले आपके जितने भी अंदूलन हुए पर चाहे वो 18-175 का हो आदिवासी विद्रो हो पर चाहे आपका किसान अंदूलन हो उन सभी को हम लोग देख चुके हैं आज हमें बात करनी है बेटिस समराज के गवर्नर जनरल एवं वायसराय देखना है और इससे संबंदितार के कुछ महत्पून तत्ते हैं उनके बारे में भी जानेंगे हम लोग आज और जो आपके फरीच्छा के पॉइंट और वीव से महत्पूने कुछ अन्नतत उन्हें भी हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं बंगाल के गवर्नर 1773 के ड्रेगवू लेटिंग एक्ट के अनसार रोबाइट के लाइब इपित्थम सासन रोबाइट के लाइब ये आपका 1757 से 1760 इसी भी तक रहा फिर आया हॉल बेल ये आपका 1760 इस भी में वेंसी टार्ट ये आपका 1760 से 65 रोबाइट के लाइब दूसरा सासन ये 1765 से 1767 फिर आया वरेलेश्ट 1767 से उनत्त कॉर्टियर 69 से 12 वारेंग हैस्टेंग्स 72 से 74 से 74 ये थे आपके बंगाल के गवर्नर फिर आप पता हुआ बंगाल के गवर्नर जनर कहलाने लगे गवर्नर जनरल तो अब इनके बारे में भी हम लोग देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं लोग यह आपके नाम है इनके गवर्नेस जनरल के और इक काल है इनका जब जिस टाइम में रहे हैं और इनसे संबंदित जो मुख घटना है हुई है उनका वेवरण है तो सबसे पहले बात करते हैं इसके समय काल की कारकाल की मुख घटना है काउंसिंग काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट से जगड़ा पित्थम मराथा और लुतिय मैसूर इउत इसके समय में हुआ फिट्स इंडिया अधिनियम एसियार्टिक सोसाइटी की इस्थापना सुरक्षा प्रकोष्ट यार्रिक फैंस की नीती बंगाल में द्विट्सासन की समापती कलकत्ता में उच्च नियाले की स्थापना और महावियोग इस पर चला है याद रखना है यह था आपका वारेन हैस्टेंस याद रखना है आपको इनी से संबंदीत आपके बहुत महत्पूर कुश्चन पूंचे जाते हैं य याद के लिए बहुत ही महत्पूर है इनका समयकाल पूंच लेगा या फिर इनके जो मुखकार है इनकी समयकी उनके बारे में पूंच लेगा फिर आता है आपका सर जोन मैकाव पर्सन मैक पर्सन ए रहा है 1785 से 86 ए आपका आइस्थाई गवर्णर जनल था आइस्थाई लौर्ण बालिस लौर्ण बालिस 1786 से 1793 तक इसके समय में अधालतों भूमीकर और नौकरियों में सुधार हुआ इसके समय तिये में सुरियोद लड़ा गया बंगाल में इस्थाई बंदोवस्त परणाली की सुरुआत हुई सिविल सेवा का सेजन हुआ नियाएक संगटन की स्थापना हुई जिलों में पुलिस थाना की स्थापना कॉर्ण बालिस कूड का निर्माड इसके समय में हुआ ठीक है तो सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है लौर्ड कॉर्ण बालिस को फिर आए आपका सर जौन सौर यह राज सत्रे सो तेरानवेशी अंठाउन बे तक इसके समय में की मुख गटना है आहस्तिछेव की नीती देशी राज्यों में प्रांसिसियों की सडेंत इसके कारकाल की मुख विसेस्ता है लौड बेले जली यह राज आपका बेले जली सत्रे सो नठानवेशी अठारे सो प्मास्तर इसके समय की मुख गटना है साहिक संदिया चत्तोर्थ मैसूर यूद दूतियो और तितिये मराठा यूद साहिक संदि करने वाला राज हैदराबाद मैसूर तंजोर अवद फेसवा वरार एवं बहुंसले सिंदिया आदी अठारे सो में फोर्ट विलियम कॉलिज की स्थापना हुई परन्तु नागरिक सेवा में भर्टी उकों के पिसीक्छन्स में जान्दा बैय की कारण अठारे सो छे में इंगलेंड के हेरी बरी इस्थ कॉलिज की स्थापना की गई थी फिर आया आपका लॉड कानवालिस अठारे सो पांच में इसकी कब्र गाजी पुर उत्तर पिदिस में है इसके बारे मैं याद रखना है इस पॉइंट को क्योंकि कई बार पूच लिया है लॉड कानवालिस की कब्र गाजी पुर उत्तर पिदिस में है फिर आया आपका सर सर जॉज वालो सर जॉज वालो अठारे सो पांच से अठारे सो साथ तक रहा इसके कारकाल की मुख घटना है मराठों से नई संदिया एवन बंगलोर में सिपाही विद्रो इसके समय की मुख घटना है फिर आया आपका लॉड मिंटो अठारे सो साथ से अठारे सो तेरे तक सीमान तराजियों से सिंदिया एवन फ्रांसिसियों के उपनिवेस पर अधिकार किया इसके समय फिर आया आपका गोरखायोत, पिंडारियों के दमन मराठों की सक्ती का अंत सिक्षा को राजकी साहता अधालतों में सुधार तितिये आंगल मराठायोत और आंगल नैपालयोत हेस्टिंग के समर में हुगा है फिर आया आपका लॉड एम हर्ष्ट 1823 से 28 तद इसके समय में बर्मा का पिता में योद्ध हुआ वेरकपूर की चाउनी सैनिक केंप में 1824 में विद्रो हुआ फिर आया आपका लॉड विलियम बेंटिक कौन सा? लॉड विलियम बेंटिक 1828 से 33 तक रही इसके समय की मुख गटना है ठगी पिताकांद राजाराम मुहन राय के सहयोग से सत्थी पिताकांद वारत वासियों की उंचे पदों पर नियुक दी मैसूर का अंग्रेरी जाज में बिलर इसी के समय में हुआ पिर भारत के गवर्नर जनरल कहलाने लगी 1833 के चार्टर एक्ट के एदिन तो भारत के गवर्नर जनरलों में आपके समय थे लौर्ड बिलियम बेन्टिक यह रहा है आपका 1833 से 1835 तर इसके एक कारकाल की मत्मूर गटना है आधुनिक सिक्षा का जनम दाता इससे कहा जाता है मेरकाली की रेपोर्ट ली कमीसन की निवक्ति इसी के समय में हुई थी फिर आपका सल चार्ज मैटकॉप 1835 से 36 प्रेश की सुधन्ता सल चार्ल्ज मैटकोप का प्रमुक कारेथा पेश की सुधन्ता लौर्ड उकलेंड लौर्ड उकलेंड आपका 1836 से 42 तक रहा फित्थम आंगल आपगानियुत इसी के समय हुगा पर आपका लॉड एलन बरो ए 1842 से 1844 तक सिंद का अंग्रेजी जिर्षमराजय मिलाए जाना रभीबार की चुट्टी की सुरुवात 1843 से हुई है लॉड एलन बरो की समय से रभीबार की चुट्टी कब से हुएं 1843 से फर ये बिलियम विल्वर फोसवर्ड इस्थापन 1844 में हुए हुए फर लॉड हार्डिंग्स कोना है? लॉड हार्डिंग्स ये राय 1844-1888 इसके समय में पिथम आंगल से क्योग दुगा था फिर आया आपका लॉर्ड डलोजी बहुत ही मात्पूर्स गवर्नल है भारत का भारत का गवर्नल जनल लॉर्ड डलोजी अठारे सो अठाली से चपन तक रहा इसके समय में बहुत कारी हुए दूसला आंगल सिध्यों सिख्खे उद्ध हुए हडप की नीती रेलों का आरम लॉर्ड डलोजी के काल में ही हुए सासन सदार हडप नीती के अंतर का तदाज सतारा जैतपूर संबलपूर वागाट उदैपूर जहां सी नागवोल इसमें नीत हडप किया गया है नीत हडप नीती के अंतर कर सामी किया गया तार सेवा का आरम इसी के समय हुए नागरिख सेवा में पितियों की परिक्षाओं का आरम पबलिक वोग्स डिपार्टमेंट की स्थाबना भाती राजज छित का अंतिम विस्तार फिर आए आपका लॉर्ड केनिंग 1856 से 1858 तो इसमें सबसे मत्मून कार्व हुए इसकी समय में 1857 का विथम सुतंता संगराम या 1857 का वित्रोर विस्तु विद्यालायों की स्थाबना कम्पिनी की सासन का अंत विदभा पुनर विभार अधिनियम पारित बंबई कलकत्ता मद्रास में एक एक उचने आले की स्थाबना माहलेखा परिच्छा का गटन किया गया लॉर्ड केनिंग की समय में ठीक है आँगे बात करते हैं गवर्नर जनल या फिर वायसराय कहलाने लगी अब लॉर्ड केनिंग 1859 से 62 इसके समय में रेलों का विश्तार विवस्तक विवस्ताप्त का सभाओं की सदस्थ पड़े 1861 का भालतिये परिशतादिनियम आया हाईपोट की स्थापना भालतिये दंड पिक्रिया सहिता इसके समय की मुख गटना है फिर आपका लॉर्ड एल्गिन 1862 से 1863 वहावी अंदुलन का दमनिसी ने किया था फिर आपका सर जॉन लॉरेंस 1864 से 69 आफगानों से तर्टश्त की रहने की निती भूमी रक्चा कानू भूटान का बिलाई इसके समय हुगा फिर आपका लॉर्ड मेव 1869 से 72 वरांतिये सासन में सुधार मेव कॉलेज आज मेर की स्थापना पिथम जडगर्णा की सुरुआत किर्शी विभाग की स्थापना तो इसमें से आपका पिथम जडगर्णा की सुरुआत कहीं बार पूंच लिया है तो यह कब सी हुई तो आपको बता दिना है 1872 से हुई किसके कारकाल से लॉर्ड मेव के फिर आए आपका लॉर्ड नॉर्थ बुक 1872 से 76 तक राग इसके समय में अफगान नीती तटरस्ता जाली गई और इसके समय में एक कूला आंदोलन हुआ था फिर आए आपका लॉर्ड लेक्टन 1876 से 80 इसके समय काल की प्रोमु गटना है दूतिय अपकान यूत अकाल आयू का गटन वर्नाक्यूलर प्रेसेक्ट 1872 में पिथम जन गडना की सुरुआत भारतिय सास्त अथिनियम पारिद महरानी विक्टोरिया को केसर ये हिंद की उपादी दी गई फिर आए आपका लॉर्ड रिप्पन 1884 अफगान यूद की समापती इलवाट विल पर भाहस तुरेस की सुतनता इस्थानिय सुसासन की सुरुआत सरपिथम नेमित जन गडना अगर पूँचे कि जन गडना कब से सुरूँगी तो मेवो के काल से हुई लेकिन नेमित जन गडना आपकी रिप्पन के काल से हुई थी याद रखना है 1881 से फित्थम फेक्टिरी कानून भी लॉर्ड रिप्पन के काल समय में आया फिर है आपका लॉर्ड डप्रें 1884 से 88 इसके समय में कॉंग्रिस की स्थापना तीसरा आंगल बर्मा यह उत्थवा किसके लॉर्ड डप्रें फिर आया आपका लॉर्ड लेंस डाउन 1888 से 494 1892 का सुधार मुसलिम संगटन कारम भारत अफगानिस्तान किमत डूरन रेका का निधार दूसरा कारखाना कारखान आदिनियम इसी के समय में आये था फिर है आपका लॉर्ड एलगिन दूतिय 1894 से 99 1896 से 98 इसवी किमत भेंकर अकाल पड़ा लॉर्ड एलगिन दूतिय के समय फिर है आपका लॉर्ड करजन 1899 से 1905 के बीच इसके समय की प्रमुख गटनाओं में सामेले सासन तता सिक्षा सुधार महामारी और अकाल विस्विद्यालाय आयो का गठन भारतिय पुरातित बिवाग की स्थापना बंगाल का बिवाजन रेलवे का गठन 1905 में फ्रेसर कमीशन पुलिस सुधार इसी के समय की प्रमुख गटनाओं पूच लेता है कि बंगाल बिवाजन के समय कौन यहां का बोता गवर्नर जनर गवर्नर तो याद रखना है लॉर्ड करजन फिर आता है आपका लॉर्ड मेंटो दुथी है लॉर्ड मेंटो दुथी है 1905 से 1910 मुसलिम लीग की स्थापना भी इसके समय माले मेंटो सुधार 1909 मुसलिम लीग का गटन 1906 में इसके समय हुए कांग्रेस का बेभाजन हुए फिर आया आपका लॉर्ड हार्डिंग 1910-1916 तिल्दी दर्वार बंगाल का विभाजन रद्द हुआ इसके समय फित्थम विश्यूदिका आरम फिर आया आपका लॉर्ड चेम्सपोर 1916-21 तक हॉम रोड लेक्की स्थापना हुई इसके समय जलिया बाला बागा कांड हुआ इसके समय रॉलेक टेक्ट आया खेलापा तांदोलन हुआ असाय उगांदोलन हुआ शेडलर आयो की स्थापना हुई फिर आया आपका लॉर्ड रीडिंग 1916-26 कांगरिस का दमन सुराज पार्टी के कटन एकमात यहूदी गवर्नर जनरल चोरी-चोरा कांड हुआ ऐसी के समय लॉर्ड रेडिंग के समय फिर आया आपका लॉर्ड इर्वीन 1916-1931 तक भद्द आंदोलन कांगरिस से समझो था गॉलमेज सम्मिलन, साइमन कमिशन, सविनय अयुगांदोलन, पूर्ण सुराज का लक्ष गांदी इर्विन समझो था एक हुए आपके लॉर्ड इर्विन के समय में फिर आया आपका लॉर्ड बिलेंग्टन 1931-34 कांगरिस का दमन पूर्णा समझो था संबदाइक प्रांतिय सुराज की स्थापना पहला चुना हुए इसके समय, अगस्त बिस्तावा है, किफ्स मिसल और भारत चुड़ू अंदोलन आपका लॉर्ड लिन लेतगू के समय में हुए था, आँगे बात करते हैं हम लोग, अब बात करते हैं गवर्नर जहल्टन, क्राउन वायस वायस रहा है था ये, ग्राउन का पिति ने दित, लॉर्ड लिन लेतगो 1936 से 1936 तक रहा है, वेयर बेवर्न स्थापन 1936 में, फिरायाब का लॉर्ड लिन लेतगो 1936 से 1943, इसके समय में दुतिय विस्तियोद का अरम हुए, भारत चुड़ू अंदोलन का अरम इसी के समय फिराया आपका लॉर्ड बेविल 1937 से 1937 से 1937 तक, कॉंग्रेस नेताओं की रहाई हुए इसके समय केंद्रियत प्रांतियम सभाओं का नया चुना हुए, विधान सभाओं का चुना हुए, कैबिनिट मिशन 19, सुरी, 1946 में आये, 1940 में आये, जवाहर नहरू की अंतिम सरकार, जवाहर लाल नहरू की अंतिम सरकार, 1940 भाराज विभाजिन की और, ये सभी आपके लॉर्ड बेवेल के समय के गठना है, फिर आता है आपका लॉर्ड माउंट बेटन, माउंट बेटन, 1947 से 48 तक, पाकिस्तान और भारतिय संगी क इस था अपना संपतायक दंगे, कसिमी डेउत, गांदी जी की हर्तिया, लॉर्ड माउंट बेटन के समय हुई, फिर आये चक्कवर्ती, राज गोपालचारी, ये भारतिये थे, ये 1948 से 1950 तक रहे, इनके समय में देशी राज्यों का इकत्तित हो न, नभीन समिधान का निर्म मार हुआ, तो अंतिम्तेर वाचरा है, चक्कवर्ती, राज गोपालाचारी, आगे बात करते हैं, लोग कुछ बिदेशी, बिदेशों में भारतिये संगठनों की बारे में बात कर लेते हैं, जो आपकी परिच्छाओं के लिए बहुत ही मात्पूर रहते हैं, बिदेशों म स्थाफ़ाद आपका, बना, इसके संटाफाक्तिbak त्याम किष्ण वर्मा कहां बना थे हैं, लंदन-इंगलेंड में, थे अपका, अभीनव भारत, कौन्सा अभीनव भारत, यह बना आपकां, परिदेशों में में स्थाफ्ण 25 से ओ, और इसके संस्था पकतिए, वीडि सा संस्थापक थी अमेरिका में गदर पार्टी बहुत ही महत्पूर है गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई इसके संस्थापक थी हर्दयाल लाला हर्दयाल रामचन इवं बरक्तुल्ला इसकी स्थापना हुई थी स्रेंड फ्रांसिस्को अमेरिका में फरेयापका इंडिया Independence League 1914 में इसके संस्थापक में सामिल थी लाला हर द्याल वीरेंदनाद चटो पत्दिया है वर्लिंग जर्मनी में भी थी इसकी फिर बात करते हैंगे India Independence League and Government ये 1915 में राज्या महंद परताब काभूल अफगालिस्तान में हूई इसकी India Independence League 1942 में आज़ाद हिंद खोच उनिस सो ब्यालिस में राषबेहारी बुश उनिस सक तेई। पुनरगटा शिंगापुर में नेता जी सुवाश्यन बुशWhat ने किया था उनिस सस्थावा कुन थे राषबेहारी बुश टोकी उ जापान में हुआ फिर बात करते हैं पेटिस काल में बिदेशी विदेशियों पर अधिकाल एदेश हैं और बार्स हैं गबर्नर जनरल या वाइसरा हैं अधिकार की प्रव्टि नैपाल अठारे से सोले में लॉड हैस्टिंग के समय कुमायू एवं गड़वाल का बिलाई समय किया गया हैं सिंध अठारे सो तैंतारीस में लॉड एलन बरो फूर्ण बिलाई किया गया हैं इसका सिक्किम अठारे सो एकसट में लॉड केनिंग फूर्ण बिलाई भूटान अठारे स 1889 Lord Laten के समय बाहे नेंतन इस्थाफित करना बर्मा 1885 Lord Daprain के समय पूर बिले मडीपुर 1881 होगा से Lord Lensdawn के समय पूर बिले यह होगा आपका 1891 दिबत 1903 Lord Karjan फूर बिले आगे बात करते हैं अब बात करते हैं सेमिक संग या संग या संग या संग या कि संग इस संस्थाप के वह जिस बर्स में हुआ इसकी स्थापना यह है वह इस स्थान है जहां हुआ है Bombay Handmill Association इसके संस्थापकते N.M. लोखंडे 1880 में कहां हुआ था बंबई में Workus Men's Club या आपका ससीपद वनरजी 1870 में कलकत्ता में पैंटस यूनियन 1905 में कलकत्ता रेलबे मैंस यूनियन 1906 में कलकत्ता कामगार हित वर्थक सभा इसके संस्थापकते S.K. बोधे 1909 में कहां हुआ था बंबई में मद्रास सैमिक संग जी यार नाइडू चेल पली चेल पत्ती 1908 में मद्रास में याद रखना आपको इसी तरह की आपकी वन्डे एकजाम में अधिकतर इसी तरह की questions पूछे जाते हैं ठीक है एहमदाबाद Textile Labor Association इसके संस्थापकते अनु सुया सुया साराभाई 1920 में कहां हुआ था एहमदाबाद में पर है आपका All India Trade Union Congress इसके संस्थापक थे एन एम जोसी 1920 में हुआ बंबई में बंबी टेक्स्टाइल लेवर एन एम जोसी थे इसके संस्थापक बंबई में हुआ था All India Trade Union Federation इसके संस्थापक थे इसके संस्थापक एन एम जोसी थे इसके संस्थापक थे एन एम जोसी नकी थे इंडियन नेशनल ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस बल्लबाई पटे ने की थी इसकी स्थाफना जमसेथपूर लेवर एसोसियेशन एस एल सोरी एसस हल्दर 1925 में जमसेथपूर में अब इस समय की कुछ मत्मूर पुस्टक पुस्टकें देख लेते हैं उनकी लेकर पुस्टक ह यह आपकी लेकर हो गए बंदी जीवन सचिन्दनाद सन्याल याद रखना पुस्टक मूच लेगा आपका बंदी जीवन किसकी पुस्टक है तो आपको बताना है सचिन्दनाद सन्याल भारती स्वतंत संग्राम तो आपको बता देना है बीडी सावर करकी भवानी मंदिर व वरिंद कुमार गोस, पथेर दावी, सरचन्द चटोबद्या, आदम सक्ती, साल्थी, बिजली, ये पत्तिका थी हैं आपकी भूत पूर्थ कहधियों की, अब बात करते हैं, ये तो जन्नल लॉलेज के लिए कईवार कुश्चन आ जाते हैं, इंटर्वियू में भी पूछ लेते हैं, फिर मों खुपादियां हैं, ये उपादियां हैं और ये प्राप्त करता हैं जन्नोंने इन्हें दे हैं, जैसे राजा की उपादी, किसे मिली थी? राजा राम मोहर राय को, राजा की उपादी किस ने दी थी? अकबर दुतियन हैं, जैसे पूछ लेगा कि महतमा गांधी को, महतमा की उपादी किस ने दी थी? तो आपको बता देना है, रवेंदनाट टेगोर सहाब ने दी थी, प वेश्टन चर्चिल और फैंक मौरिस ने फिर आएगा की अगर पूचलेगा कि मांत्मा गांधी को देश दुरोई अगर पूचे की महत्मागांदी को राष्ट-पिता किस ने कहा था तो आपको बता देना है सुवास्चंद बोस को नेता जी किस ने कहा था तो आपको बता देना है अगर पुचे कि बनलब भाई पतेल को सरदाल की उपाधी किस न दी थी तो आपको ध्यान से याद हिरे रखना है बारदोली की महयलाओने अगर पुचे कि स्वामी बेवेकानंद जी को बेवेकानंद की उपाधी किस न दी तो याद रखना महराज खेतडी अगर पूचे कि मुहम्मद अली जन्ना को काय में कायदे आजम की उपादी किस ने दी तो आपको बता देना है महत्मा गांदी जी ने अगर पूचे कि सुभास्चंद बॉस को देशनायड की उपादी किस ने दी थी तो याद रखना है रबेंदनाट टेगोर साहब ने तो चलिए यह थे आपके बैटिस समराज के गवर्नर जनरल एवन गवाय सराय देख ली हम लोगों ने वो कुछ महत्पूर्ण जो आपके परिच्छा के वाइंट वी उसे महत्पूर्ण थे उन पॉइंटरों को भी हमने देख ली है आगे हम लोग बात करेंगे भारत की जो बैटिस सासन की भूराजस्वन नीतियों के बारे में बात करेंगे जो भारत में लाई गए थी ठीक है